दोस्तों क्या आमिर खान का रोल उनके लिए एक चालेंजिंग रोल साबित हुआ और क्यों सल्मान खान ने मना किया था फिल्म में काम करने के लिए दोस्तों क्या फिल्म रंगीला वाकि में 90's के दश्रकी एक अनोकी फिल्म थी हेलो और वेलकम टू बॉलिक्राट स्टूडियो उसके एक और नहीं और चत्पती वीडियो में जहां हम बात करने वाले हैं फिल्म रंगीला के बारे में जहां दोस्तों रंगीला 1995 में रिलीज हुई एक म्यूजिकल रोमांतिक फिल्म थी फिल्म के अंदर आक्टर्स के कॉस्ट्यूम्स फिल्म का म्यूजिक डायलोग्स उस्टाइम के सबसे अलग और यूनीक थे जो उस्टाइम पर लोगों को काफी पसंद आये थे दोस्तों फिल्म को रिलीज किया गया 8 सेप्टेmber 1995 को फिल्म के अंदर हमें नजर आये थे उर्मिला माटूंडिकर, आमिर खान, जाकी श्रॉव, गुलशन ग्रोवर, अफ्तार गिल, रीमा लागू, राजेश जोशी और नीरज बोरा दोस्तो, फिल्म की स्टोरी, डिरेक्शन और प्रोडक्शन किया था, राम गुपाल वर्मा ने, जो कि उनकी बतौर डिरेक्टर हिंदी में पहली फिल्म थी हम आपको बता दे कि फिल्म के अंदर म्यूजिक दिया था एरीमान जोकि उनका बतोर म्यूजिक डिरेक्टर फुर्स्ट फिल्म था और फिल्म कामस आल्बम स्ूपर дополн रहा था दोस्तो फिल्म के बजट की बात करें तो फिल्म का बजट रखा गया था 4 करोर्स 50 लाक्स और फिल्म ने इंदिया में कलेक्शन किया था 20 करोर्स 22 लाक रुपीज का और वर्ल वाइड में कलेक्शन किया था 33 करोर्स 44 लाक रुपीज दोस्तो फिल्म उस ताइंग पर ब्लॉक फिल्म बनाने के लिए डिरेक्टर राम गुपाल वर्मा उस ताइम पर मनी रतनम की फिल्म रोजा और बॉंबे से काफी प्रभावित हुए थे और राम गुपाल वर्मा ने रंगीला जैसी फिल्म को रिलीस करने का डिसाइड किया दोस्तों हम आपको बता दे की फिल्म के अंदर एक टाइम पर शारुक को आमिर खान के रोल के लिए कंसटर किया जा रहा था लेकिन शारुक खान ने उस ताइम पर अपने विलन की इमिज से बॉलिवुड में लवर बॉई की इमिज बनाने में जुटे हुए थे और उनको कुछ ऐसा रोन नहीं करना था जो उनके इमिज से अपोजिट रहता आमिर खान को जब फिल्म के बारे में बताया गया उन्होंने तुरन थी फिल्म के लिए हा कह दिया दोस्तों हमा को बता देगी जाकी श्रॉफ के रोल के लिए अनिल कपूर और सल्मान को भी ओफर किया गया था लेकिन अनिल कपूर के पास तब डेट्स नहीं थी और सल्मान खान और आमिर खान की साथ में आई फिल्म अंदाज अपना अपना बॉक्स ओफिस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई थी जिसके कारण उन्हें तुरं साथ में काम नहीं करना था जहां दोस्तों इस वज़ा से जाकी श्रॉफ को रोल ओफर किया गया और उन्होंने तुरं था कर दी आगे बढ़ते हुएं आपको बता दे कि राम गुपाल वर्मा ने फिल्म की स्टोरी श्री देवी को ध्यान में रखते होए लिखी थी और उन्हें फर्स प्रेफरेंस भी श्री देवी ही मानी थी लेकिन श्री देवी को डेट्स न मिलने के कारण उन्होंने मना कर दिया बाद में मादुरी दिख्षित और रवीना टंडन को भी रोल के लिए उफर किया गया लेकिन उन्होंने भी कुछ कारण के चलते मना कर दिया और उर्मला माटुंडेकर को साइन किया गया दोस्तों दरशल रामगुपालवर्मा ने उर्मला माटूंडेकर को फिल्म नरसिमा में देखा था और उनका काम बहुत जादा पसंद आया था. इसके बाद उन्होंने तीन तेलगू फिल्म में उर्मला माटूंडेकर को साइन कर दिया. रंगीला में आमिर खान ने अपने कैरेक्टर को तपोरी दिखाने के लिए कई दिनों तक नहाया भी नहीं था जी हाँ दोस्तो और आगे भी 1998 में आई फिल्म गुलाम में भी ऐसा ही कुछ कैरेक्टर आमिर खान ने प्ले किया था जहां दोस्तों आमिर खान के दोस्त पक्या के किरदार में हमें राजेश जोशी नाजर आये थे एक इंटिव्यू के दरान उन्होंने कहा था कि उनके कैरेक्टर के लिए आमिर ने राजेश जोशी से भी काफी कुछ सीखा है आगे आमिर खान ने राजिस जोशी के साथ 1990 में आई सरफरोष में भी काम किया था लेकिन इसी दोरान राजिस जोशी की 28 की एज में एक कार आक्सिडन में डेथ हो गई थी आप लोगों को पता नहीं होगा कि राजिस जोशी जाने मने आक्टर मनोर जोशी के छोटे भाई थे दोस्तों फिल्म के अंदर उर्मिला माटोंडिकर के कॉस्ट्यूम्स मनीश मलोतरा ने डिसाइन के थे और फिल्म रंगीला के बाद से ही मनीश मलोतरा काफी फेमस होने लगे थे फिल्म के अंदर उर्मिला माटोंडिकर का किरदार लोगों को काफी पसंद आया था दोस्तों फिल्म के गाने यारो सुन लो जरा को एयार रह्मान ने एक तेलगों फिल्म में भी यूस किया था और हम आपको बता दे फिल्म रंगीला के म्यूजिक को हिंदी के अलावा टमिल और तेलगों में भी डब्ड किया गया और फिल्म के सॉंग में हमें उदत नारायन के बेटे अवदत नारायन स्पेशल अपीरियंस में नजर आये थे दोस्तो आगे बढ़ते हुएं हम आपको बता दी कि फिल्म रंगीला लंबे समय तक चलने वाली फिल्म बन गई थी तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें शेयर करें और साथ ही हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले ये स्क्रिप्ट लिखी है रुशाली ने